हेलो स्टूडेंट, पिछले वीडियो में हमने सेल की बनावट और उसके फंक्शन के बारे में पढ़ा था। आपने यदि वो वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन के अंदर लिंक दिया गया है, चैनल को सब्सक्राइब करके भी आप वो वीडियो देख सकते हैं। उसमें हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बनावट के बारे में पढ़ा था कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है वो सेलेक्टिव परमिएबल होती है, मीन्स कुछ सब्सटेंस जो है उसको वो अपने क्रॉस करने देती है, सभी को क्रॉस करने नहीं देती। तो सब्सटेंस जो है या मॉलिक्यूल्स या पदार्थ का प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस करना, सेल के अंदर जाना, सेल के बाहर आना, उसी प्रक्रिया को cell transportation या कोशिका परिवहन कहा जाता है। और आज का अपना जो टॉपिक रहेगा वो cell transportation या कोशिका परिवहन रहेगा। तो ये कैसे होता है? कोशिका परिवहन या cell transportation मेनली दो प्रोसेस के द्वारा होता है। एक तो है Passive transport, एक होता है active transport. सबसे पहले हम बात करते हैं Passive transport की। इसको निष्क्रिय परिवहन भी कहा जाता है। नाम से निष्क्रिय मतलब यहाँ पर किसी प्रकार की कोई ऊर्जा की आवश्यकता नहीं है। मीन्स यहाँ पर क्या होता है मेनली कि मॉलिक्यूल जो होते हैं, पदार्थ के मॉलिक्यूल्स, वो हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव करेंगे विदाउट यूजिंग एनर्जी, बिना ऊर्जा की सहायता से। मीन्स बिना ऊर्जा के मॉलिक्यूल्स का अधिक सांद्रता हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव करना, उसको ही Passive transport कहा जाएगा। और ये प्रक्रिया कहे तो हम diffusion भी कह सकते हैं। Diffusion जिसमें मॉलिक्यूल्स का हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूवमेंट होता है। ये प्रक्रिया जो होती है Passive transport की सेल में, वो मुख्य रूप से तीन प्रकार से होती है। सबसे पहला तो है सिंपल diffusion. सिंपल diffusion नाम से ही इसमें क्या होता है कि मॉलिक्यूल जो होते हैं वो हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पर भी किसी प्रकार की एनर्जी की आवश्यकता नहीं होती या एनर्जी का उपयोग नहीं करते हैं। ज्यादातर लिपिड सोल्यूबल सब्सटेंस जैसे ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, फैटी एसिड है, स्टेरॉइड हार्मोन है, इनका ट्रांसपोर्टेशन सिंपल diffusion के द्वारा होता है। एग्जाम्पल के लिए यदि ऑक्सीजन जो है उसका कॉन्सेंट्रेशन एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड में ज्यादा है, इंट्रा सेल्यूलर फ्लूइड में कम है, तो ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल जो होंगे वो सिंपल diffusion के द्वारा क्रॉस करके सेल के अंदर पहुंच जाएंगे। ठीक विपरीत यदि कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ ज्यादा है इंट्रासेल्यूलर में, एक्स्ट्रा सेल्यूलर में कम है, तो सिंपल diffusion के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो बाहर आ जाएंगे एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड के अंदर। इसके अलावा कुछ वाटर सॉल्युबल सब्सटेंस जो होते हैं जैसे सोडियम है, पोटेशियम है, कैल्शियम है, उनका ट्रांसपोर्टेशन भी सिंपल diffusion के द्वारा होता है। उनका होता कैसे है कि हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बनावट देखी थी, उसमें देखा कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है वो फॉस्फोलिपिड मॉलिक्यूल की बनी होती है, जिसमें हेड और टेल होते हैं। हेड हाइड्रोफिलिक अट्रैक्ट करने वाले, टेल हाइड्रोफोबिक रिप्लेस करने वाले होते हैं। तो ये मॉलिक्यूल्स वाटर के अंदर डिसॉल्व हो जाएंगे और डिसॉल्व होने के बाद हेड जो होता है वो उसको अपने अट्रैक्ट कर लेगा और इसको सीधा पहुंचा देगा सेल के अंदर। मतलब वाटर सॉल्युबल सब्सटेंस जो होते हैं वो वाटर के अंदर डिसॉल्व होकर diffusion के द्वारा अंदर चले जाएंगे। तो ये तो हो गया सिंपल diffusion के द्वारा ट्रांसपोर्टेशन।
सेकंड जो होता है वो होता है facilitate diffusion. कुछ मॉलिक्यूल जो होते हैं वो बड़े होते हैं, वो पोर्स को क्रॉस नहीं कर पाते। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर क्या होता है, विशेष प्रकार के प्रोटीन लगे होते हैं, अणु होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं, जिसको रिसेप्टर प्रोटीन कहा जाता है। और ये मॉलिक्यूल जो होते हैं वो उस रिसेप्टर प्रोटीन जो है उसके साथ बाइंड होकर फिर डिफ्यूज होते हैं। बड़े मॉलिक्यूल जैसे ग्लूकोज है, एमिनो एसिड है, वो इतने बड़े होते हैं कि वो क्रॉस नहीं कर पाते। तो वो फिर क्या होंगे, इस रिसेप्टर प्रोटीन के साथ बाइंड हो जाएंगे, उनमें डिसॉल्व हो जाएंगे और उसके बाद वो फिर अंदर प्रवेश कर जाएंगे। ठीक है, उस प्रकार उसको कहा जाता है facilitate diffusion. ये एक तरह से लॉक और की जो है, मतलब ताला चाबी मैकेनिज्म के ऊपर काम करता है, जिसमें चाबी तो मॉलिक्यूल हो गए और लॉक जो हो गए वो रिसेप्टर प्रोटीन हो गए। तो ये तो हो गया सेकंड टाइप का facilitate diffusion, जिसके द्वारा सेल का में परिवहन होता है या ट्रांसपोर्टेशन होता है। थर्ड जो होता है वो होता है osmosis. कुछ मॉलिक्यूल जो होते हैं वो बहुत ही बड़े होते हैं, लार्ज आकार के होते हैं, और ये मॉलिक्यूल जो होते हैं वो पोर को क्रॉस नहीं कर पाते। तो उस कंडीशन में osmosis होता है। osmosis में क्या होता है कि वाटर जो है, वाटर ही क्या करता है, मूव करता है कॉन्सेंट्रेशन से हायर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ, और वो तब तक मूव करता है जब तक कि दोनों तरफ कॉन्सेंट्रेशन जो है वो इक्वल नहीं हो जाए। उदाहरण के लिए यदि इंट्रासेल्युलर फ्लूइड जो है उसमें कॉन्सेंट्रेशन क्या है, कम है, और एक्स्ट्रा सेल्युलर फ्लूइड के अंदर कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है। मीन्स यहाँ पर क्या हो जाएगा कि वाटर मॉलिक्यूल जो है वो इंट्रासेल्युलर फ्लूइड के अंदर ज्यादा है और एक्स्ट्रा सेल्युलर फ्लूइड के अंदर वाटर मॉलिक्यूल्स कम है। तो उस कंडीशन में क्या होगा कि वाटर जो है उसका मूवमेंट होगा, वाटर जो होगा वो लो कॉन्सेंट्रेशन जो है, मतलब ज्यादा डाइल्यूट जो है वहां से हायर कॉन्सेंट्रेशन होता है उसकी तरफ वो मूव करेगा, और वो मूव तब तक करेगा जब तक कि दोनों तरफ कॉन्सेंट्रेशन जो है वो इक्वल नहीं आ जाता। इसी प्रक्रिया को osmosis कहा जाता है। और इसके अंदर वाटर के ऊपर जो प्रेशर लगता है उस प्रेशर को ही ऑस्मोटिक प्रेशर कहा जाता है। मतलब मॉलिक्यूल जो वाटर के ऊपर प्रेशर डाला जाता है ताकि वो वाटर जो है वो मूव करे लोअर से हायर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ, उसको ही ऑस्मोटिक प्रेशर कहा जाता है। प्लाज्मा जो होती है हमारी, या ज्यादातर वाटर का मूवमेंट जो होता है वो osmosis के द्वारा होता है। प्लाज्मा जो होती है उसका जो कॉन्सेंट्रेशन जो होता है वो लगभग इक्वल रहता है। मतलब एक तरह से देखा जाए कॉन्सेंट्रेशन के आधार पर प्लाज्मा जो है उसकी टोनिसिटी तो वो तीन तरह की होती है। एक होता है आइसोटोनिक, एक होता है हाइपोटोनिक और एक होता है हाइपरटोनिक।
आइसोटोनिक, आइसोटोनिक में क्या होता है कि दोनों तरफ कॉन्सेंट्रेशन जो होता है वो इक्वल होता है इंट्रासेलुलर फ्लूइड के अंदर और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर। तो उस कंडीशन में वाटर का किसी प्रकार का मूवमेंट नहीं होता। इस तरह की कॉन्सेंट्रेशन वाली जो टोनिसिटी जो होती है उसको ही आइसोटोनिक कहा जाता है। और प्लाज्मा जो होती है वो मुख्य रूप से या मेनली आइसोटोनिक जो होती है वो होती है, मतलब इसका कॉन्सेंट्रेशन इंट्रासेलुलर फ्लूइड के समान होता है, जहां पर वाटर का ज्यादा मूवमेंट नहीं होता। सेकंड जो होती है वो होती है हाइपोटोनिक। हाइपो नाम से ही, हाइपो मतलब कम और टॉनिक मतलब कॉन्सेंट्रेशन, मतलब कॉन्सेंट्रेशन कम है। तो इसमें क्या होता है कि जहां पर कॉन्सेंट्रेशन कम होता है वहां पर मूवमेंट होगा। मीन्स प्लाज्मा जो है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड क्या होगी, प्लाज्मा हो गई। तो प्लाज्मा जो है उसका कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पर क्या होता है, लो होता है, और इंट्रासेलुलर फ्लूइड जो है उसका कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पर ज्यादा होता है। तो उस कंडीशन में क्या होगा कि वाटर जो होता है प्लाज्मा से निकलकर सेल के अंदर प्रवेश करेगा, तो वो हो जाएगा हाइपोटोनिक। रेड ब्लड सेल जो है उसको जब ऐसे सॉल्यूशन में डाला जाता है हाइपोटोनिक सॉल्यूशन के अंदर, जिसमें सॉल्यूशन जो है उसका कॉन्सेंट्रेशन ब्लड सेल जो है उसके अंदर मौजूद है उससे कम है, तो उस कंडीशन में वाटर जो होगा वो मूव करके सेल रेड ब्लड सेल के अंदर जाएगा, जिससे सेल जो होती है वो फूल जाती है और सेल ब्रस्ट हो जाती है। तो ये तो हो गया हाइपोटोनिक सॉल्यूशन। ये होता है हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। और हाइपरटोनिक सॉल्यूशन के अंदर क्या होता है कि प्लाज्मा जो है उसका कॉन्सेंट्रेशन जो होता है वो क्या होता है, ज्यादा होता है, मतलब यहाँ वाटर जो होता है प्लाज्मा के अंदर वो कम रहेगा, और इंट्रासेलुलर फ्लूइड जो होता है उसका कॉन्सेंट्रेशन क्या होता है, कम होता है, वाटर का कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पर क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा। तो उस कंडीशन में क्या होगा हाइपरटोनिक के अंदर कि वाटर जो होता है वो सेल के अंदर से मूव करेगा प्लाज्मा के अंदर। उससे क्या होगा कि सेल जो है वो श्रिंक हो जाएगी, सिकुड़ जाएगी, क्योंकि वाटर जो है वो निकल के प्लाज्मा के अंतर्गत अंदर आ जाएगा। तो वो कंडीशन कहलाती है हाइपरटोनिक। जब रेड ब्लड सेल को ऐसे सॉल्यूशन में डाला जाए जिसका कॉन्सेंट्रेशन जो है वो ज्यादा है सेल इंट्रासेलुलर फ्लूइड से, तो उस कंडीशन में रेड ब्लड सेल से वाटर निकल के बाहर आ जाएगा, जिससे रेड ब्लड सेल जो थी वो श्रिंक या सिकुड़ जाएगी। तो ये तो हो गया टोनिसिटी के आधार पर वाटर जो है या प्लाज्मा, उसके तीन कॉन्सेंट्रेशन, आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक और हाइपरटोनिक। तो ये तो हो गया सेल का ट्रांसपोर्टेशन, passive transportation, जिसमें एक तो सिंपल diffusion होता है, एक facilitate diffusion होता है और एक osmosis होता है।
अगला जो ट्रांसपोर्टेशन होता है इसमें होता है active transportation. Active transportation या सक्रिय परिवहन, क्योंकि इसका नाम ही सक्रिय, मतलब यहाँ पर ऊर्जा का उपयोग होता है, एनर्जी का यूज होता है। हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बनावट के अंदर एक और चीज देखी थी, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है उसमें क्या होता है, चैनल बने होते हैं। ये चैनल जो होते हैं वो विशेष प्रकार के प्रोटीन मॉलिक्यूल्स जो होते हैं उसके बने हुए होते हैं, और ये चैनल जो होते हैं वो मेनली एनर्जी का उपयोग करते हैं। ये वन डायरेक्शन में ही ये क्या करते हैं, सब्सटेंस जो है उसका मूवमेंट करते हैं। ये चैनल जो होते हैं वो स्पेसिफिक होते हैं, पर्टिकुलर सब्सटेंस के लिए होते हैं, और ये ओपन हो जाएंगे और ओपन होने के बाद सब्सटेंस जो है उसको क्या कर देंगे, सेल के अंदर पहुंचा देते हैं, और इसके लिए ये एनर्जी का उपयोग करते हैं। जैसे sodium potassium pump, sodium potassium pump की अगर बात करते हैं तो लगभग लगभग हर सेल मेम्ब्रेन जो होती है उसके ऊपर ये पंप होता है सोडियम पोटेशियम, और ये पंप जो होता है वो विशेष प्रकार के प्रोटीन मॉलिक्यूल्स का बना होता है। ये काम करने के लिए एनर्जी का इस्तेमाल करता है। लगभग सेल के द्वारा जितनी भी एनर्जी बनाई जाती है ए टी पी के फॉर्म में, वो थर्टी परसेंट जो ए टी पी के फॉर्म में एनर्जी जो है वो इन पंप के द्वारा उपयोग में लाई जाती है। तो ये जो चैनल होते हैं वो ए टी पी जो है केमिकल एनर्जी उसका उपयोग करते हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए। sodium potassium pump जो होता है तो सोडियम जो होता है वो मेन रूप से एक्स्ट्रा सेल्यूलर कैटायन है, जबकि पोटेशियम जो है वो इंट्रासेल्यूलर कैटायन होता है। जब भी सोडियम जो है उसका कॉन्सेंट्रेशन जो है वो इंट्रासेल्यूलर से ज्यादा हो जाएगा एक्स्ट्रा सेल्यूलर के अंदर, तो ये सोडियम जो होगा वो उस कंडीशन में क्या करेगा, मूव करेगा इस चैनल के द्वारा इंट्रासेल्यूलर की तरफ। और यदि पोटेशियम जो है उसका कॉन्सेंट्रेशन इंट्रासेल्यूलर से एक्स्ट्रा सेल्यूलर जो है उसमें ज्यादा हो गया, इंट्रासेल्यूलर पोटेशियम ज्यादा है, एक्स्ट्रा सेल्यूलर में कम है, तो वो पोटेशियम फिर क्या करेगा, मूव करेगा वन डायरेक्शन में, वो सेल से बाहर निकल के एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड के अंदर आ जाएगा। तो एक तो ये ट्रांसपोर्टेशन होता है जिसमें active transportation होता है। होता है बल्क ट्रांसपोर्टेशन, और बल्क ट्रांसपोर्टेशन के अंदर लार्ज पार्टिकल जो होते हैं वो सेल मेम्ब्रेन जो होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है उसके द्वारा सेल के अंदर प्रवेश करते हैं। ये भी दो तरीका का होता है, एक होता है pinocytosis जिसको सेल ड्रिंकिंग कहा जाता है, लगभग लिक्विड पार्ट जो होता है उसका अंदर प्रवेश करना। इसमें क्या होता है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है उसको एनगल्फ कर लेगी अपने अंदर, ठीक है, एनगल्फ करने के बाद वो फिर क्या करेंगे, अंदर चले जाएंगे। अंदर जाने के बाद फिर क्या होता है, उसके चारों तरफ वेसिकल बन जाएगा, मतलब मेम्ब्रेन बाउंड हो जाएंगे और वेसिकल बन जाएंगे। तो इसको तो सेल ड्रिंकिंग कहा जाता है। एक और कंडीशन होती है ट्रांसपोर्टेशन की, उसको phagocytosis कहा जाता है, जिसमें माइक्रोब्स होते हैं, और ये माइक्रोब जो होते हैं वो सेल के अंदर प्रवेश करते हैं, जहां पर लाइसोसोम जो होता है, लाइसोसोम आएगा और लाइसोसोम आके उसको क्या करता है, डाइजेस्ट कर लेता है। और डाइजेस्ट करने के बाद प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है वो वहां पर क्या हो जाएगी, भ्रष्ट हो जाएगी। और फटने के बाद वही प्रक्रिया जिससे अंदर ले आ रहा है, ठीक उसी प्रक्रिया के द्वारा वो फिर क्या हो जाएगा, सेल से बाहर आ जाएगा। ये हो गया बल्क ट्रांसपोर्टेशन का। तो ये तो हो गया सेलुलर ट्रांसपोर्टेशन या cell transportation. Okay, thank you.